हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे Bihar daroga mains general studies mock test का सेट नंबर सेवन, जो कि आखिरी सेट है। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। रियो ट्वेंटी घोषणा का शीर्षक क्या था? What was the title of the Rio twenty declaration? यहाँ पे मैं ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा, सीधे आंसर बताते हुए चलूंगा। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, the future we want. Rio twenty घोषणा का शीर्षक क्या था? The future we want. अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। National environmental engineering research institute कहाँ स्थित है? नागपुर में। N E A stands for national environment authority. U N E P का हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? नैरोबी में। ई पी ए का मतलब क्या हुआ? Environment protection agency. Green peace international का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? एम्स्टर्डम, नीदरलैंड में है। वैली ऑफ फ्लावर कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। भारत का पहला national centre for marine biodiversity, short में इसे बोलती है एन सी एम बी, कहाँ स्थित है? जामनगर में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट निम्नलिखित में से किस वर्ष लागू किया गया था? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी में। भारत में इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट निम्नलिखित में से किस वर्ष लागू किया गया था? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी में। और इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट है। एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल कब एस्टेब्लिश हुआ था? अठारह अक्टूबर दो हज़ार दस। और अभी इसके अध्यक्ष कौन है? न्यायाधीश प्रकाश श्रीवास्तव। तो ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। इसके अलावा सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था कौन से एक्ट के तहत? तो under the environmental protection act उन्नीस सौ छियासी। ये पॉइंट आपको याद रखना है। इससे, इसके अलावा इको मार्क किस प्रोडक्ट के लिए दिया जाता है? तो इन्वायरमेंट फ्रेंडली प्रोडक्ट के लिए, ठीक है। इको मार्क किस प्रोडक्ट के लिए दिया जाता है? तो इन्वायरमेंट फ्रेंडली प्रोडक्ट के लिए। अगला हमारा पॉइंट है ग्रीन डेवलपमेंट बुक के ऑथर कौन है? तो आंसर क्या होगा? डब्ल्यू मैडमास, ठीक है, तो याद रखना है। साइलेंट स्प्रिंग के ऑथर कौन है? Rachel Carson. Measurement unit of ecological footprint क्या होता है? ग्लोबल हेक्टेयर होता है। Measurement unit of ecological footprint क्या होता है? Global hectare. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ग्रीन वॉश का तात्पर्य है, ग्रीन वॉश रेफर्स टू, तो ग्रीन वॉश किसे कहा जाता है? पर्यावरण की रक्षा के झूठे वादे को क्या कहते हैं? ग्रीन वॉश कहते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। ग्रीन वॉश रेफर्स टू, तो पर्यावरण की रक्षा के झूठे वादे को क्या बोलते हैं? ग्रीन मास बोलते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। इसके अलावा वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब मनाते हैं? 5 जून को। India has 4 biodiversity hotspot, एक है आपका वेस्टर्न घाट, दूसरा है ईस्टर्न, ईस्टर्न हिमालय, तीसरा है सुंडालैंड और चौथा क्या है? इंडो बर्मा रीजन। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। This is a close system, तो ये गलत है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। बाकी सारे सही है। इसमें बायोटिक और एबायोटिक दोनों फैक्टर शामिल होते हैं, बिल्कुल सही है। इसकी अपनी उत्पादकता है, प्रोडक्ट, प्रोडक्टिविटी है, ये भी सही है। यह एक प्राकृतिक संसाधन प्रणाली है, ये भी सही है। लेकिन यह एक बंद प्रणाली है, तो ये गलत है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। एबायोटिक क्या होता है? नॉन लिविंग कंपोनेंट, जैसे आपका सॉइल हुआ, वाटर हुआ, एटमॉस्फेयर हुआ, ये क्या होता है? ये आपका होता है एबायोटिक। एबायोटिक क्या होता है? Non living components like soil, water, atmosphere. Biotic क्या होता है? लिविंग थिंग्स, जैसे प्लांट हुआ, एनिमल हुआ, बैक्टीरिया हुआ, ये सब क्या है? बायोटिक फैक्टर है। अच्छा, इकोसिस्टम टर्म को सबसे पहले किसने यूज किया था? तो ए जी टैंसले। कौन से ईयर में? 1935 में। बायोडाइवर्सिटी एक्ट कब पास हुआ था? दिसंबर 2002 में। दिसंबर 2002 में। लार्जेस्ट इकोसिस्टम बायो, बायोस्फीयर होता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। वह वास्तविक स्थान या स्थान जहां कोई जीव रहता है क्या कहलाता है? तो हैबिटेट बोलते हैं। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र की उपश्रेणी sub category of terrestrial ecosystem नहीं है? तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र, मरीन इकोसिस्टम। अब यहाँ से दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखने हैं। एक आपका होता है नॉन टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, जिसमें आपका आता है एक्वेटिक, मरीन, वेटलैंड, किसमें आता है? नॉन टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में। और एक आपका होता है टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, इसमें आपका आता है desert, forest, grassland, taiga and tundra. ये सब किसमें आता है? टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में आता है। और नॉन टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में आता है एक्वेटिक, मरीन, वेटलैंड। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, घास। तो बकरी घास खाती है और बकरी को इंसान, तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? वैसे मैं नहीं खाता, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन एक खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। इसके अलावा फूड चेन में जो आदमी होता है primary as well as a secondary consumer है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
समुद्री पर्यावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक है। In the marine environment the main primary producer are, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा पादप प्लवक फाइटोप्लैंक्टन्स। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किसी पारिस्थितिकी तंत्र की प्रेरक शक्ति driving force of an ecosystem in, तो सोलर एनर्जी होता है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। इसके अलावा एक और पॉइंट आपको याद रखना है, पॉन्ड में इन्वर्टेड पिरामिड बनता है, पूछता है एग्जाम में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। नीला कार्बन क्या है? What is blue carbon? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, महासागरों और तटीय पारिस्थितिकी तंत्र द्वारा ग्रहण किया गया कार्बन, इसे क्या बोलते हैं? ब्लू कार्बन बोलते हैं। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तुइडियल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, मिजोरम में। तुइडियल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, मिजोरम में। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट देख लेते हैं। शिव समुद्रम कहाँ पे है? कर्नाटक में है, कावेरी नदी पे। और ये पहला आपका था, पहला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट था। नेक्स्ट आपका रहा, नेक्स्ट आपका रंगीत डैम, ये आपका सिक्किम में है। Bansagar hydro electric project Madhya Pradesh में है। Subansiri lower hydro electric project Arunachal Pradesh में है। Sawalkote hydro electric power project Jammu और कश्मीर में है। बगलिहार पावर प्रोजेक्ट ये आपका जम्मू और कश्मीर में है, चेनाब नदी पे ही। रेटले पावर प्रोजेक्ट जम्मू और कश्मीर में। दुलहस्ती पावर प्रोजेक्ट जम्मू और कश्मीर में। सलाल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट ये भी आपका जम्मू और कश्मीर में है। पकलदुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट ये भी आपका है जम्मू और कश्मीर में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारत का एकमात्र मिट्टी का ज्वालामुखी मड वोल्केनो भारत के निम्नलिखित में से किस द्वीप में दिखाई देता है? तो बारातांग द्वीप, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? तो जो बे ऑफ बंगाल की तरफ जाती है वो एस्चुरी नहीं बनाती है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? शिव समुद्रम वाटरफॉल, वाटरफॉल कावेरी पे बिल्कुल सही है। चुलिया वाटरफॉल चंबल पे सही है। जोग वाटरफॉल कृष्णा नहीं, कृष्णा नहीं होगा, क्या होगा? शरावती नदी, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, ये सही सुमेलित नहीं है। धुआंधार वाटरफॉल नर्मदा पे बिल्कुल सही है। इसके अलावा दूध सागर मंडवी नदी पे, दुदुमा मचकुंड पे, गोकक वाटरफॉल घाटप्रभा नदी पे। तो इस सारे इंपॉर्टेंट वाटरफॉल है, याद रखना है आपको। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
मई माह में उष्णकटिबंधीय चक्रवात का कारक क्या है? What is the factor of the factor of tropical cyclone in month of May? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? Local temperature variation, option A आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। What is the factor of tropical cyclone in the month of May? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, स्थानीय तापमान भिन्नता, लोकल टेम्परेचर वेरिएशन। इस, इसके अलावा साइक्लो, साइक्लोनिक विंड के बारे में एक पॉइंट आपको याद रखना है कि एंटी क्लॉकवाइज होता है नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में और क्लॉकवाइज होता है साउथर्न हेमिस्फीयर में, और कोरियोलिस फोर्स के कारण। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। 1976 के बयालीसवें बयालीसवें संशोधन अधिनियम ने भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा भाग जोड़ा? तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, पार्ट चौदह ए, पार्ट चौदह ए। और इसमें क्या मेंशन है, इसमें क्या है पार्ट चौदह ए में? ट्राइब्यूनल, जिसमें दो आर्टिकल आता है, एक है आर्टिकल 323 ए और आर्टिकल 323 बी। और आपको बताना है कि आर्टिकल 323 ए क्या कहता है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इसके अलावा तीन नए वर्ड जोड़े गए, socialist, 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 secular, integrity. इसके अलावा इसमें जोड़ा गया equal justice and free legal aid. कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल 39 ए डीपीएसपी में आता है। इसके अलावा 43 ए और 48 ए जोड़ा गया। और जो डीपीएसपी है कौन से पार्ट में है? डीपीएसपी आपका है पार्ट 4 में, डीपीएससी आपका, डीपीएसपी आपका है पार्ट 4 में। और आर्टिकल तो डीपीएसपी में आर्टिकल 36 से 51 तक है। इसके अलावा फंडामेंटल ड्यूटी को भी जोड़ा गया था। कौन से पार्ट में इसे रखा गया था? पार्ट 4 ए। कौन से आर्टिकल में? तो आर्टिकल 51 ए में। पहले फंडामेंटल जो ड्यूटी थी 10 थी, बाद में एक और इंक्रीज हुआ तो कितना हो गया? 11। तो शुरू में 10 ऐड हुआ था, बाद में आपसे यह पूछता है कि जो ग्यारह ग्यारहवा फंडामेंटल ड्यूटी ऐड हुआ कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से? तो आंसर क्या होगा? एट्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट 2002 से। और इसमें क्या था? Provide opportunity for education to his to his child, 6 से 14 साल के बच्चों के लिए। इसके अलावा राइट टू प्रॉपर्टी को हटाया गया था फंडामेंटल राइट से, कौन से संविधान संशोधन अधिनियम से? तो forty fourth constitutional amendment act 1978 से हटाया गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, मैच करना है, एक तरफ है प्रोविजन अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, दूसरी तरफ आर्टिकल। तो कानून के समक्ष समानता, ये आपका है आर्टिकल 14 में।
तो ए का आपका क्या हो जाएगा? ए का आपका हो जाएगा थ्री, ए का आपका हो जाएगा थ्री। काम का अधिकार आर्टिकल 41 में है, काम का अधिकार आर्टिकल 41 में है। सी क्या है? काम की न्याय संगत एवं मानवीय स्थिति, ये आपका है आर्टिकल 42 में। डी क्या है? बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, ये आपका है आर्टिकल 45 में। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Three four one two, three four one two. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किस अनुच्छेद के अनुसार संसद को किसी राज्य में विधान परिषद को समाप्त करने और उसके निर्माण की शक्ति प्राप्त है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर। किस अनुच्छेद के अनुसार संसद को किसी राज्य में विधान परिषद को समाप्त करने और उसके निर्माण की शक्ति प्राप्त है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल 169। इसके अलावा चीफ चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री को अपॉइंट किया जाता है गवर्नर के द्वारा, किस आर्टिकल में मेंशन है? तो अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में। और duty of chief minister towards governor ये आपका मेंशन है आर्टिकल 167 में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। राज्यों के खातों से संबंधित भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसे प्रस्तुत की जाती है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा भारत के सॉरी राज्य के राज्यपाल को। राज्यों के खातों से संबंधित भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसे प्रस्तुत की जाती है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा राज्य के राज्यपाल को। और किसी भी स्टेट के चीफ एग्जीक्यूटिव हेड कौन होते हैं? गवर्नर। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। प्रशासनिक न्यायाधिकरण अधिनियम एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो, सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी में। प्रशासनिक न्यायाधिकरण अधिनियम एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा उन्नीस सौ पचासी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल पर टेराकोटा महिला आकृतियों की खोज की गई थी? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा मोहनजोदड़ो। निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल पर टेराकोटा महिला आकृतियों की खोज की गई थी? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। एक तरफ है प्राचीन स्थल और दूसरी तरफ क्या खोज क्या खोज हुई थी? तो लोथल में डॉकयार्ड मिला था, तो एक आपका हो जाएगा दूसरा। कालीबंगन में जुता हुआ खेत बी का हो जाएगा पहला। धोलावीरा में मिला था एक शिलालेख जिसमें हड़प्पा लिपि के दस बड़े आकार के चिन्ह शामिल है, धोलावीरा धोलावीरा में मिला था, तो सी का आपका हो जाएगा फोर। और डी क्या है? बनावली, तो यहाँ पे मिला था टेराकोटा हल्की प्रतिकृति, तो डी का आपका हो जाएगा थ्री। सही आंसर क्या होगा? ई का सेकेंड, बी का वन, सी का फोर, डी का थ्री। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
मैच करना है। अलाई दरवाज़ा दिल्ली किसने बनाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने, बिल्कुल सही मैच है। तो बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी अकबर, बिल्कुल सही है। मोती मस्जिद आगरा में जो है शाहजहां ने बनवाया था, और मोती मस्जिद दिल्ली में जो है औरंगजेब ने। तो ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, डी का फोर। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को उनके महान संगठनात्मक कौशल के लिए सरदार की उपाधि दी थी। तो किस महान संगठनात्मक कौशल के लिए? तो बारदोली सत्याग्रह, बारदोली सत्याग्रह। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और ये कब हुआ था? 1928 में, बारदोली सत्याग्रह 1928 में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किस वर्ष बंगाल का अकाल बंगाल फेमाइन पड़ा जिसमें लाखों लोग मारे गए? तो 1943 में। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में मनी मल्टीप्लायर को किस रूप में परिभाषित किया गया है? Money multiplier in India is defined as, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, broad money divided upon reserve money. और ब्रॉड मनी को एम थ्री से डिनोट करते हैं और रिजर्व मनी को एम जीरो से, तो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं M three by M three by M zero. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला भुगतान बैंक है, पेमेंट्स बैंक है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, एयरटेल पेमेंट्स बैंक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने किस समिति का गठन किया है? तो नीरज कुमार गुप्ता समिति, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। इसके अलावा नचिकेत मोरे समिति, इसका संबंध किससे है? तो related to payments bank and many more, बहुत सारे पॉइंट है नचिकेत मोरे कमेटी में, तो एक आपका है पेमेंट बैंक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। और नीरज कुमार गुप्ता का कमेटी जो थी ये 2016 में गठित हुई थी, 2016 में, किस लिए? कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसे आमतौर पर विश्व बैंक की सॉफ्ट लोन विंडो कहा जाता है? तो आईडीए को, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और आज के आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं और आखिरी सेट है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत निर्मित सभी राजमार्गों पर मील के पत्थर पर किस रंग का उपयोग किया जाता है? तो ऑरेंज, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और एक क्या डिनोट करता है कि ग्रामीण सड़क है, रूरल रोड है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। येलो का मतलब क्या हुआ, जो आपने देखा होगा हाईवे वगैरह पे होता है, ये कलर होता है येलो से नीचे व्हाइट होता है, तो व्हाइट सब में कॉमन होता है। तो जब येलो एंड व्हाइट का कॉम्बिनेशन हो तो इसका मतलब क्या है, नेशनल हाईवे है। अगर ग्रीन और व्हाइट का कॉम्बिनेशन हो इसका मतलब क्या है, स्टेट हाईवे है। अगर ब्लैक और व्हाइट का कॉम्बिनेशन हो तो मेन डिस्ट्रिक्ट रोड है। और अगर ऑरेंज और व्हाइट का कॉम्बिनेशन हो तो इसका मतलब क्या हुआ, वो ग्रामीण सड़क है, रूरल रोड है।
तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Pratik IQ को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको पूरे दिसंबर, पूरे 2023 का करंट अफेयर का कंपाइलेशन मिल जाएगा। इसके अलावा जनवरी 2024 का भी, और वहाँ पे आप करंट अफेयर का क्विज भी लगा सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।